दोस्तों अगर आपके फोन में प्लेश्टोर नहीं दिख रहा है गलते से डिलीट हो गया है या किसी विप्रकार से अगर प्लेश्टोर डिलीट हो गया आपके फोन से तो आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप एक प्लेश्टोर कैसे डावलोड कर सकते ह तो सबसे पहले करना कि आपको करना कि आपको करने के लिए यहां पर मैं नीचे के सइड मैन आए तो आपको यहां पर एक आप् Herren देहने को मिले अफ कि नम से अगर आपको यह यह एनी क्या रही है तो आपको कर ना क्या ऑपको सब्सक्राइब करना यह इसारज वाला आइकन धिकर नाकर रहए को देहरी है एंड जैसे आप यहां पर क्लिक करेंगे तो आपके फोन में जितने सारे एप रहेंगे सारे कि सारे यहां पर आपको सो हो जाएंगे तो आपको करना कि आपको नीची आना है यहां पर नीची आते जाना है एंड जैसे यहां पर नीचे आएंगे तो यहां पर आपको एक आप यह जो Google Play Store लिखावा है आपको सिंपले इस पर किलिक करना है और जैसे इस पर किलिक करेंगे तो देख सकते हैं ऐसा इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा अब आपको करना क्या है अब आपको यहां पर देख सकते हैं एक इनेबल का आफसन दिखाई दे रहा है आपको स पर किलिक करना है और जैसे इस पर किलिक करेंगे तो हमारा जो प्लेउस्टोरा है वह उमारे फोन में डावलोड हो जाएगा यानि कि enable हो जाएगा तो simply मैं यहां से cut कर लेता हूं and cut करने के बाद मैं अब आपको दिखा देता हूं कि playstore जो है मेरे फोन में download हुआ है या नहीं तो इसके लिए मैं देख सकते हैं एप को scroll कर रहा हूं and last में यहां पर देशकते प्ले इस्टोर जो है मेरे फोन में simply यहां से डाउलोड हो चुका है तो कुछी स्क्राइब से आपको अपने मुबाइल फोन में प्ले इस्टोर को डाउलोड कर सकते हैं अगर वीडियो पसंद है दोस्तों तो प्रिस वीडियो को लाइक कर दिजिए और ऐसे इंट्रेस्टिं वीडियो देखने कि दे हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर दिजिए और बेल आइकन ट्रेस को आलत क्लिक कर दिजिएगा ताकि हमारी हर एक वीडियो का नवट इफिस्टेशन आपको सबसे पहले मिले